साथियों, जब हम space reforms की बात करते हैं तो हमारी अप्रोच चार पिलर्स पर आधारित है। पहला, प्राइवेट सेक्टर को इनोवेशन की आजादी। दूसरा, सरकार की एनेबलर के रूप में भूमिका। तीसरा, भविष्य के लिए युवाओं को तैयार करना। और चौथा, space sector को सामान्य मानवी की प्रगति के संसाधन के रूप में देखना। भारत आज अपने यहां जो रेगुलेटरी एनवायरनमेंट बना रहा है, उसमें इस बात का बहुत ध्यान रख रहा है कि देश हित और स्टेक होल्डर के हित दोनों को प्राथमिकता दी जाए। आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत भारत ने डिफेंस, कोल और माइनिंग जैसे सेक्टर पहले ही खोल दिए हैं। पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज को लेकर सरकार एक स्पष्ट नीति के साथ आगे बढ़ रही है और जहां सरकार की आवश्यकता नहीं है, ऐसे ज्यादातर सेक्टर्स को प्राइवेट एंटरप्राइज के लिए ओपन कर रही है। भारत के लिए अब ये लीनियर इनोवेशन का समय नहीं है, ये समय एक्सपोनेंशियल इनोवेशन का है। और ये मुमकिन तब होगा जब सरकार हैंडलर की नहीं, एनेबलर की भूमिका निभाएगी। इसलिए आज डिफेंस से लेकर space sector तक सरकार अपने एक्सपर्टाइज को साझा कर रही है, प्राइवेट सेक्टर के लिए लॉन्च पैड उपलब्ध करवा रही है। एक पार्टनर के तौर पर सरकार हर स्तर पर इंडस्ट्री को, युवा इनोवेटर्स को, स्टार्टअप्स को स्टार्टअप सपोर्ट कर रही है और आगे भी करती रहेगी। हमारे जो यंग इनोवेटर्स हैं, उन्हें इक्विपमेंट खरीदने के लिए समय और ऊर्जा न खर्च करने पड़े, इसलिए सरकार स्पेस एसेट और सर्विसेज के लिए एग्रीगेटर की भूमिका भी निभाएगी। हमारा space sector 130 करोड़ देशवासियों की प्रगति का एक बड़ा माध्यम है। हमारे लिए space sector यानी सामान्य मानवी के लिए बेहतर मैपिंग, इमेजिंग और कनेक्टिविटी की सुविधा। हमारे लिए space sector यानी एंटरप्रेन्योर्स के लिए शिपमेंट से लेकर डिलीवरी तक बेहतर स्पीड।
space sector यानी किसानों और मछुआरों के लिए बेहतर फोरकास्ट, बेहतर सुरक्षा और आमदनी। हमारे लिए space sector का मतलब इकोलॉजी की, पर्यावरण की बेहतर निगरानी, प्राकृतिक आपदाओं की सटीक भविष्यवाणी, हजारों लाखों लोगों के जीवन की रक्षा। देश के यही लक्ष्य अब indian space association के भी साझा लक्ष्य बन गए हैं।